Hey guys it's Divyansh welcome back to another episode of Football Daily अब क्योंकि भाई यहाँ पर इंटरनेशनल ब्रेक यहाँ पर चल चुका है तो सारे के सारे फोकस है ना, वो एक्चुअली में इंटरनेशनल टीम्स पे आ चुके हैं और वो भी इस रेफरेंस में कि अब जो इंटरनेशनल टीम की परफॉर्मेंसेस की हम बात करें, उनकी यूनिटी की बात करें, उनकी वाइब की बात करें, उनके यहाँ पर जोश की बात करें, सब चीज़ को यहाँ पर कनेक्ट किया जाएगा जो आने वाले एक महीने के अंदर world cup 2022 कतर में होने वाला है। देखो अगर लियोनेल मेसी की हम बात करें he is going to lead the Argentina squad वहीं अगर हम क्रिस्टियानो रोनाल्डो की बात करें तो वो क्या, जो वो 2003 या 4 से लगातार करता हुआ रहा है, हर एक बार करता हुआ रहा है, क्या एक बार हम, एक बार फिर से हम ये चीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Cristiano Ronaldo is leading the Portugal lineup अब देखो यार, ये बहुत ही वेग सा और बहुत ही खोखला सा क्वेश्चन लगता है, लेकिन आज हम एक्चुअली में थोड़े क्रिटिक्स के ना जो थ्योरीज होती है, उनको डिबंक करेंगे। डिबंक भी नहीं एक्चुअली में पता लगाने की कोशिश करेंगे कि वो सेंस कितना बना रहे हैं और किस हद तक एक्चुअली में वो एक नॉन सेंस खबर है। अब यहाँ पर क्रिटिक्स का कहना यह है कि देखो, ऐसा नहीं है कि फर्नांडो सैंटोस बेंच नहीं कर सकता। और यहाँ पर बेंच ना करने का मतलब देखो यार, ये पूरा जो डिस्कशन था ना, ये इस चीज़ पे घूम रहा था कि रोनाल्डो को स्टार्टिंग इलेवन में उसकी लेगेसी की वजह से लेके आया जाएगा, उसका और फर्नांडो सैंटोस का जो रिलेशन है उसकी वजह से इंसर्ट किया जाएगा, या फिर एक्चुअली में क्रिस्टियानो रोनाल्डो को उसकी playing ability and because he is one of the GOAT इसलिए वो वहाँ मतलब वो वहाँ रहना प्रेफर करता है, वो वहाँ रहना डिजर्व करता है he needs to lead that Portugal squad अब यहाँ पर एक चीज़ हमको समझना पड़ेगा कि देखो, अगर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम पोर्चुगल की डिटेल एक्सप्लेनेशन में तो बात करें किसी और वीडियो में, लेकिन आज हम सिर्फ अटैकर की बात करें ना, तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर देखो एक दियोगो जोटा आ जाएगा, एक यहाँ पर जाओ फिलिक्स है, एक आंद्रे सिल्वा है एंड डेफिनेटली क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। अब इन सब में कहीं ना कहीं मेरा तो ये ओपिनियन है, do let me know your what's your opinion in the comment section कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो ना ही सिर्फ इन सब में बेटर है, अगर हम करंटली देखें भी, अगर करंट सिनेरियो में भी देखें और जिस तरीके से फर्नांडो सैंटोस का सिचुएशन और सिस्टम रहा है, उसमें भी कहीं ना कहीं क्रिस्टियानो रोनाल्डो एज जैसे क्लच प्लेयर की ही ज़रूरत है। आप आंद्रे सिल्वा की परफॉर्मेंस को उठा लो, आठ मई से गोल नहीं आया भाई का लीग गेम्स में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है। उसके बाद हम जाओ फिलिक्स की बात करें, कभी उसको मौका ही नहीं दी गया फर्नांडो सैंटोस को, तो कैसे मान सकते हैं कि फर्नांडो सैंटोस यहाँ पर उसको अनलीश करने वाला है। उसके बाद अगर हम यहाँ पर दियोगो जोटा की बात करें तो दियोगो जोटा के लिए मेरे को लगता है कुछ और प्लान्स होंगे। Definitely he is going to be in the starting eleven for most of the matches, लेकिन अभी उसके लिए plans apart from number nine कुछ और ही होंगे। राफेल लियाओ की बात करें, एसी मिलान में भी कोई यहाँ पर स्ट्राइकर की पोजीशन पर नहीं खेलता और ऐसे में रोनाल्डो ही वो परफेक्ट पर्सनैलिटी है जो कि यहाँ पर पोर्चुगल की लाइनअप को लीड करने वाला है। इंटरेस्टिंग है कैसे यहाँ पर काफ़ी सारे लोग और काफ़ी सारे क्रेडिट इस थ्योरी से आ रहे हैं कि शायद से क्योंकि रोनाल्डो मैनचेस्टर यूनाइटेड में भी स्टार्टिंग इलेवन में है तो वो भाई that's totally a different thing, totally a different thing. लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी पीएसजी से, तो भाई ग्राफिक ना ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। अब देखो यार ये कोई नई चीज़ नहीं है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है रिसेंट टाइम से, तो मैंने सोचा तुम्हारे साथ शेयर करूं। तुम यहाँ पर इस समय पिक्चर देख रहे होंगे, that is Messi Neymar Mbappe की, किसने किसको असिस्ट किया है, किसने किसको कितना कॉन्ट्रीब्यूट किया है। और यहाँ पर तुम देख सकते हो जहाँ पर मेसी और neymar ने एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी है, वहीं एम्बापे ने हेल्प ली है, बल्कि एक्चुअली में कोई असिस्ट दिया नहीं है। एम्बापे ने जीरो असिस्ट दिए हैं मेसी को और जीरो असिस्ट दिए हैं neymar को। अब इस चीज़ पे, इस सोलली इस पिक पे उसको काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है। मैंने तुम्हें बताया, देखो इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ शेयर कर रहा हूँ। कोई एम्बापे को भेज दो तो एम्बापे को भी थोड़ी सी उसकी आंखें खुल जाएंगी। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं अब थोड़ी सी इंस्टाग्राम की एक मतलब एक डेटा मैट्रिक की। तो यहाँ पर एक कंपनी थी, उन्होंने एक सर्वे निकाला और उन्होंने यहाँ पर एक लिस्ट निकाली कि इंस्टाग्राम पे मोस्ट पावरफुल प्लेयर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कौन है। और यहाँ पर तीन नाम आते हैं, जो तीन नाम दिमा-, तुम्हारे दिमाग में स्टैटिस्टिकल ऑर्डर और सीक्वेंस के हिसाब से आएंगे वही आंसर सही है। सबसे नंबर तीसरे पे आते हैं यहाँ पर neymar, जिसकी एक अगर हम यहाँ पर 182 मिलियन फॉलोवर्स हैं उसके इंस्टाग्राम पे, और अगर उसके हम यहाँ पर एक इंस्टाग्राम पोस्ट की वैल्यू की बात करें तो आती है 1.5 मिलियन डॉलर्स। इसी के साथ अगर नंबर सेकंड की बात करें तो आते हैं लियोनेल मेसी, जिनके पास 360 मिलियन फॉलोवर्स हैं और एक उनकी इंस्टाग्राम की वैल्यू आती है यहाँ पर 2.7 या ऐसी कुछ आती है, 2.5 2.6 के अराउंड इतनी वैल्यू आती है। और इसी के साथ यहाँ पर अगर बात करें नंबर वन की तो आते हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिनके पास 480 मिलियन फॉलोअर्स हैं। भाई 500 हो जाएंगे तो नेक्स्ट लेवल बकचोदी हो जाएगी। और वहां पर उनकी एक इंस्टाग्राम पोस्ट की वैल्यू आती है 3.5 मिलियन डॉलर्स, मतलब ये एक इंस्टाग्राम से इतना कमा रहे हैं, हद होगी भाई। लेकिन इसी के साथ अगर हम बात करें यहाँ पर ब्रेक थ्रू स्टार की, जो कि यहाँ पर वर्ल्ड कप के सीक्वेंस में रखा गया है, तो वहां पर सबसे पहले गावी का नाम आता है, उसके बाद यहाँ पर नाम आता है रफीनिया का, और उसके बाद नाम आता है यहाँ पर एंटनी का, जो कि मैनचेस्टर यूनाइटेड के प्लेयर हैं। लेकिन इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी बार्सिलोना के ट्रांसफर स्ट्रैटेजी को लेके। देखो बार्सिलोना के दिमाग में इस समय दो चीजें चल रही हैं कि सर्जियो बुस्केट का रिप्लेसमेंट क्या क्लब के अंदर से निकालना चाहिए या फिर क्लब के बाहर से हम किसी को लेके आए। अब अगर क्लब के बाहर की हम बात करें तो दो प्लेयर्स का नाम अभी से टेबल पर रख दिया गया है, देखते हैं कितना सेंस बनाता है। सबसे पहले नाम है जुबीमेंडी का और दूसरा नाम आता है पर रूबन नेवेस का। अब जुबीमेंडी के क्लॉज है, देखो 60 मिलियन का क्लॉज है, जबकि उसकी ट्रांसफर मार्केट वैल्यू 40 मिलियन के आसपास दिखाई जा रही है। थोड़ा सा मतलब स्टिल अर्ली, क्योंकि आप कह नहीं सकते। हाँ ये हो सकता है कि अगर ला रियाल यानी कि रियाल सोसिडाड की हम बात करें तो एक्चुअली में अगर वो champions league फुटबॉल सिक्योर करने में कामयाब हो गई तो शायद से मेरे को लगता है कि मुश्किल हो जाएगा यहाँ पर जुबीमेंडी को निकालना। ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे कोई भी टीम नहीं चाहेगी कि उनकी जो कॉम्पिटिटिवनेस है वो यहाँ पर खत्म हो, अनटिल अनलेस आप यहाँ पर लेस्टर या फिर डॉर्टमुंड में से हो। इसी के साथ अगर आप देखो कि अगर हम रूबन नेवेस की बात करें तो रूबन नेवेस का कॉन्ट्रैक्ट ही खत्म हो रहा है, तो ऐसे में रूबन नेवेस फ्री एजेंट पे लेके आएंगे और रूबन नेवेस की अच्छी खासी यहाँ पर जो वो है ना उसका एजेंट है जॉर्ज मेंडेस, उसकी लेपोर्ता से पटती भी है, तो तुमको पता है कि पॉलिटिक्स और ये जो रिलेशंस होते हैं मैटर करते हैं बहुत ज़्यादा। अब जब बात जॉर्ज मेंडेस की हो रही है तो उसके एक और क्लाइंट की हम बात करते हैं और ये थोड़ा टिपिकली स्ट्रेंज हो जाएगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर मार्को Asensio की, जो कि रियल मैड्रिड के प्लेयर है। और मामला इतना गरमाया हुआ है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे कि इंटरव्यू में उससे पूछ ही लिया जाता है कि भाई क्या बार्सिलोना ज्वाइन करेगा, तो उसने कहा कि देखो मना नहीं करा, उसने कहा कि देखो अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं रियल मैड्रिड में हूँ और अभी कुछ भी कहना बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होगी, मेरे को नहीं पता कि इसको कैसे सही से आंसर करना है और ऐसे में मैं कुछ भी अपडेट नहीं दे सकता। Like being a Real Madrid player आप बार्सिलोना के लिंक्स को तो बहुत जल्दी क्वेस्ट करते थे अनटिल अनलेस आपकी दाल में कुछ काला ना हो। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मामला सकपकाया हुआ तो हुआ है। आप देखो इसके पीछे की थ्योरी मैं तुमको बताता हूँ। इस पॉइंट टाइम पे Asensio का कॉन्ट्रैक्ट भी 2023 में खत्म हो रहा है और उसको रिन्यू करती हुई रियल मैड्रिड अभी तो दिख नहीं रही है।
साथ ही अगर 26 साल की बात करें तो Asensio का करियर अभी काफ़ी ज़्यादा आगे है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे द बिग थिंग इज कि Asensio सबसे पहले बात तो क्या अपने पोटेंशियल को खुद ही अनलीश कर सकता है, दूसरी चीज़ ये कि क्या वो ऐसे मैनेजर के अंडर आ सकता है जो कि सही में उसको यूज़ करना चाहता है, अब चाहे वो कार्लो एंसेलोटी हो चाहे वो यहाँ पर जावी हो। तो ये कहीं ना कहीं मैटर है कि Barcelona इंटरेस्टेड तो है लेकिन क्या कैपिटलाइज करेगी ये अभी देखने वाली बात है। इसी के साथ बात करते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट की। दो थ्योरीज है, दो मैनेजर्स हैं। सबसे पहला आता है julian nagelsmann और दूसरा आता है brendan rodgers। हाँ ठीक है, मतलब julian nagelsmann का इतना भी खराब मामला नहीं है कि उसको brendan rodgers के साथ रख दूं। अब स्टोरी यहाँ पर यह है कि nagelsmann के रिगार्डिंग देखो, बायर्न म्यूनिख इस समय क्या कहते हैं वो आत्ममंथन जो भी होता है वो इंट्रोस्पेक्ट कर रही है, और ऐसे पॉइंट ऑफ टाइम पे यहाँ पर यह देखा जा रहा है कि इस इंटरनेशनल ब्रेक के दौरान जो हम इंट्रोस्पेक्ट करने वाले हैं, एक दूसरे को गाली देने वाले हैं, यहाँ पर कहीं ना कहीं, यहाँ पर कहीं ना कहीं हम ये डिसाइड करने वाले हैं कि किसकी ज़्यादा गलती थी। और तुम्हें बताऊं, julian nagelsmann की जॉब खतरे में एमेच्योरली तो है लेकिन इतना नहीं है। इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो बायर्न से रिपोर्ट्स आ रही है वो ये है कि देखो वहां पर जो आत्ममंथन चल रहा है उसमें प्लेयर्स की गलती ज्यादा निकाली जा रही है। अब यही तो एकमात्र रीजन था कि यहाँ julian nagelsmann ड्रेसिंग रूम को लूज कर रहा था, और इस पॉइंट ऑफ टाइम पर जो हायर ऑफिशियल्स है वो भी फिलहाल तो इसी पे ही एग्री कर रहे हैं कि जो बायर्न के प्लेयर्स का एटीट्यूड है वो ही कहीं ना कहीं कहीं इस खराब परफॉर्मेंस, आई थिंक बुंदेसलीगा में वर्स्ट रिकॉर्ड है बायर्न म्यूनिख का। और डेफिनेटली यार रॉबर्ट लेवांडोव्स्की मामला ये है ना कि बायर्न कुछ भी नहीं करना चाहती जिससे ये ये चीज़ एक्सपोज हो जाए कि रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को वो सही से एक, रिप्लेस नहीं कर पाए, और जो कि सबको पता है कि रॉबर्ट लेवांडोव्स्की को वो सही से रिप्लेस ही नहीं कर पाए। Like I think definitely Sadio Mane अपनी जगह सही है, लेकिन आप जब रॉबर्ट लेवांडोव्स्की की बात करते हैं और उसके कंट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो वो अपनी जगह बहुत ज़्यादा सही हो जाता है, और ऐसे में उसको रिप्लेस नहीं करा, ये कहीं ना कहीं दिक्कत की बात तो है। हाँ, nagelsmann बहुत नई नई चीज़ें ट्राई कर रहा है लेकिन कहीं ना कहीं वो रिजल्ट में नहीं निकल रहे हैं। आपका प्लेइंग स्टाइल अच्छा और एंटरटेनिंग फुटबॉल एक होता है और आपका गेम रिजल्ट ओरिएंटेड दूसरी चीज़ होती है। बात करें brendan rodgers की, 21 पॉइंट में से एक पॉइंट निकाला लेस्टर सिटी ने। I think back to back यहाँ पर पाँच या छः मैचेस वो हार चुके हैं, और लेस्टर सिटी देखो ट्रॉफी नहीं जीतती है लेकिन इतना बुरा भी नहीं खेलती है। ऐसे में कहीं ना कहीं ये बताया लगाया जा रहा है कि ये तुक्का अनुमान लगाया जा रहा है कि इंटरनेशनल ब्रेक खत्म होने से पहले यहाँ पर brendan rodgers निपट लेंगे और उनको सैक कर दिया जाएगा। अब ऐसे में कहीं ना कहीं एक यहाँ पर बस लाइफलाइन आती है। देखो brendan rodgers का मामला भी थोड़ा थोड़ा एलिग्री जैसा है, वो जाना नहीं चाह रहा। बस हाँ ये है कि एलिग्री जैसा चूतियापंती वो नहीं कर रहा है कैमरे के सामने आके कि अपने प्लेयर्स को बिल्कुल बस के अंदर फेंक रहा है, लेकिन स्टिल वो जाना नहीं चाह रहा। That's is the point. और देखो ये तो कह रहे ओले गुनार सोल्शायर ने भी खुद कभी रिजाइन नहीं करा था, तो कोई मैनेजर करता भी नहीं है, इवन if चाहे फैन बेस कितना ही डिमांड कर ले। अब यहाँ पर जो लेस्टर के सामने दो चीज़ें आती है ना, वो ये है कि पहले तो उसको रिप्लेस कौन करेगा, और दूसरा यहाँ पर यह है कि यहाँ पर क्या हम इसको सैक कर सकते हैं। अब इसमें आगे जाने से पहले मैं तुमको उससे बता दूं कि देखो Thomas Tuchel, yes Thomas Tuchel Juventus से तो नहीं लिंक हो रहा है, लेकिन थॉमस टुकल बायर्न से लिंक्ड हो रहा है। अगर यहाँ पर इंटरनेशनल ब्रेक के बाद जो लेवरकूजन के साथ मैच है उसके बाद एक दो मैचेस और हैं यहाँ पर बायर्न म्यूनिख के जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट और क्रूशियल है, अगर वहाँ पर हारी या फिर वहाँ पर स्लिप अप हुआ तो nagelsmann एक्चुअली में खतरे में और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे उन्होंने जो टॉप प्रायोरिटी रखी है वो थॉमस टुकल की रखी हुई है। तो कह रहे हैं कि थॉमस टुकल स्टैंड बाय पे तो है। वापस आते हैं brendan rodgers वाले मुद्दे पे। देखो अगर हम यहाँ पर एक लॉस की बात करें तो 10 मिलियन पे करने पड़ेंगे लेस्टर सिटी को brendan rodgers को। अब ऐसे में तुमको 10 मिलियन लग कम रहे होंगे, लेकिन जिस हिसाब से ब्रेंडन, आ, लेस्टर सिटी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट रही है, फाइनेंशियल एक्टिविटी रही है, लग रहा है कि उनके लिए 10 मिलियन भी, भी बहुत हैं। साथ ही साथ आप ये भी देखो कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पर अगर रिप्लेसमेंट की बात करें तो दो मैनेजर सबसे सामने आते हैं। सबसे पहले तो आते हैं ब्रेंटफोर्ड के थॉमस फ्रैंक और दूसरे यहाँ पर बर्नली के मैनेजर शॉन डाइच। ये दो मैनेजर इस समय सामने निकल के आ रहे हैं जो कि यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं brendan rodgers को। I think ये लैक ऑफ इन्वेस्टमेंट है। और brendan rodgers का यार मेरे को लगता है कि वो जो केक वॉक था ना, वो जो स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी वर्ल्ड था, वो जो उलू लुलू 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 वर्ल्ड में चल रहे थे, वो I think खत्म हो गया है time and now he needs to perform. और इंटरनेशनल ब्रेक उसका लास्ट है, लास्ट चांस है। लेकिन इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक और अपडेट की हम बात करते हैं जो कि आती है champions league से। तो भाई मामला ना थोड़ा गरमाया हुआ है कि क्या champions league को यूरोप से बाहर खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए। तुमको पता है champions league कितना ज़्यादा क्रूशल होता है और उसका जो एटमॉस्फेयर होता है, उसका जो स्टेडियम होता है, वेन्यू होता है, जो जगह होती है, वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अब हम इसको इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से बात कर सकते हैं और इसको हम फुटबॉल कल्चर से भी जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं तुमको पता है कि फुटबॉल धीरे धीरे कैपिटलिज्म का ही शिकार है और ऐसे में कहीं ना कहीं फुटबॉल को यूरोप से बाहर लेके अमेरिका में लेके जाने की कोशिश तो पूरी है। अब यहाँ पर मुद्दा यह है कि क्या champions league का फाइनल अमेरिका में खिलाना चाहिए। champions league का फाइनल अमेरिका में खिलाने की बात हो रही है और इसका रिसेप्शन अभी तक पता नहीं है कि इसको जनता कैसे रिसीव करेगी। अब यहाँ पर जो स्लाइटली थोड़ा सा सही है वो ये कि आने वाले टाइम में हम ऐसा देख सकते हैं कि ग्रुप स्टेज पे एक दो मैचेस हो जाए और उसके पीछे रीजन ये बताया जा रहा है कि देखो एक दो मैचेस आप करवा लो तो आप यहाँ पर उनको पूरा सेटिस्फाई कर दोगे, ठीक है देख, तुम्हारे अमेरिका में हमने champions league का फुटबॉल खेल दिया, आप यहाँ तो बड़ बड़ बकचोदी मत करा करो। It's like similarly like कि डब्ल्यू डब्ल्यू की अगर हम बात करें, मतलब तुम मुझे नहीं पता तुम में से कितने लोग देखते हैं, अगर डब्ल्यू डब्ल्यू की हम बात करें तो उसमें से एक दो लाइव इवेंट वो बाहर कर देते हैं, जैसे इंडिया में भी लाइव इवेंट करते हैं वो, लेकिन अगर रॉ और स्मैकडाउन की बात करें तो वो एक्चुअली में यूएस में ही होती है क्योंकि वो उधर की ही, उधर के लिए ही बिलोंग करती है। तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि ठीक है आप इक्का दुक्का ग्रुप से निकाल दो, लेकिन आप फिर जो बड़े बड़े मैचेस होते हैं वो यूरोप में रखो। एक फाइनल फोर का यहाँ पर एक कंसेप्ट निकाल के आए हैं जिसपे अलेक्जेंडर कैफरीन ने भी, जो कि यूएफा के प्रेसिडेंट है, उसने भी अपना अपडेट दिया। और साथ ही अब तुम्हें पता है कि जो ई सी ए के यूरोपियन जो क्लब एसोसिएशन है उसके जो नए प्रेसिडेंट हैं नसीर अल खिलाफी, उन्होंने भी इस पर अपना पॉजिटिव अपडेट दिया। उन्होंने कहा कि देखो फाइनल फोर का तो मैं भी फैन हूँ और फाइनल फोर होगा एक हफ्ते के अंदर यूएस में। उसमें होगा यहाँ पर यह कि दो सिंगल लेग के सेमीफाइनल खेले जाएंगे और दोनों जीतेगा वो फाइनल खेलेगा। ये बताया जा रहा है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे। कैसे क्या होगा क्या होगा ये अभी देखना बाकी है। बाकी that's it for this episode guys. I hope आपको एपिसोड पसंद आया हो। एपिसोड पसंद आता है एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ऐसा फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tune, stay safe and I will see you in the next video. आज भी बहुत तेज बोल दिया मैंने। <laughs>